नमस्ते स्टूडेंट्स, मैं आद्या मिश्रा आपकी हिंदी टीचर जुड़ चुकी हूँ आपके साथ Magnet Brains पे, जहां आपको मिलता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हम किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सभी कोर्सेस अवेलेबल कराते हैं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए, एंड सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के कोर्सेज हमारी टीम ने अवेलेबल करा रखे हैं हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। हम CBSE बोर्ड के साथ साथ आपके स्टेट बोर्ड, जिसमें UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड शामिल हैं, इन सभी के कोर्सेज आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करा के प्रोवाइड कराते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार की E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार ओपन करें एंड गो थ्रू कर लें। सो, क्लास, हमने इसके पहले जो वीडियो था उसमें हमने पढ़ा था कि मल्हार का ओवरव्यू, ठीक है, उसमें क्या-क्या Chapter कवर करने वाले हैं और उसमें हमने क्वेश्चंस पूछे थे। तो उन्हीं सभी क्वेश्चंस में से पहले क्वेश्चन का आंसर हम आपको आज इस वीडियो में देंगे, जो कि हमारा पहला Chapter है वो है मातृभूमि। एक चीज पहले याद रखिएगा, जब हम कोई भी, अ, ये वर्ड पढ़ते हैं तो इस वर्ड में कई लोग इसको मातृभूमि पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन मातृ है, क्योंकि यहाँ पे री की मात्रा लगी है। ये जो मात्रा है ये र की नहीं होती है, ये मात्रा री की होती है। तो इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा, इसका प्रोनाउंसिएशन है मातृभूमि। जब आपका ये हम ओवरव्यू बताए थे तो उसमें आपको मैंने बताया था कि जो मातृभूमि है वो किस मातृभूमि की बात कर रहे हैं कवि, क्या वो हमारे धरती माँ की बात है या फिर क्या वो हमारे भारत माँ की बात है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम देखेंगे इस वीडियो में। फिलहाल एक छोटा सा कवि परिचय जरूर पढ़ लें। इस कविता को हिंदी के प्रसिद्ध कवियों में से एक सोहनलाल द्विवेदी जी ने लिखा है। कवि का नाम जरूर याद रखिएगा, सोहनलाल द्विवेदी जी ने लिखा है। उनका जन्म आज से लगभग सवा सौ साल पहले हुआ था। उस समय अंग्रेजों का भारत पर आधिपत्य था। इस चीज का जरूर ध्यान रखिएगा। जिस टाइम पे यह कविता लिखी गई है उस टाइम पे जो हमारा जो भारत है वो इंडिया, वो, अ, हमारे जो अंग्रेज थे उसके शासन के अंदर में था, आधिपत्य था, ठीक है। उन्होंने अपनी लेखनी से अंग्रेजों का विरोध किया था। किन्होंने? लेखक ने। लेखक ने अपनी लेखनी से क्या किया है? अंग्रेजों का पुरजोर विरोध किया था। पहले के ज़माने में होता था, एक तो एक तरीका था तलवार उठा के युद्ध करो, लेकिन जो हमारे राइटर्स थे उनका ये होता था कि वो अपनी कलम को ही तलवार बना के लिख के लोगों को, अ, उत्साहित करते थे कि नहीं हमें लड़ना चाहिए और हमें आगे बढ़ना चाहिए, और क्या-क्या चीज़ें वो, अ, अपनी लेखनी से ही लोगों को प्रभावित करते थे। उसके बाद है उन्होंने अपनी लेखनी से अंग्रेजों का विरोध किया। उनकी लेखनी का सबसे प्रिय विषय था देशभक्ति, ठीक है। फिर है उनकी, अ, उनकी लेखनी का सबसे प्रिय विषय था विषय था देशभक्ति। फिर भारत के गौरव का नाम करना उन्हें बहुत प्रिय था। मतलब भारत का उनको प्रमोट करना, मेरे भारत में ये है। आप जब किसी चीज़ पे प्राउड होते हो ना तो आप उसको बहुत इन्हांस करते हो कि मेरे पास ये है, मैं इससे बहुत ऐसे करता हूँ। तो उन्होंने, लेखक ने भी क्या किया था, अ, भारत के गौरव का गान किया था, ठीक है। और उनकी कुछ और चर्चित रचनाएं हैं, इसको आप जरूर सुने होंगे, बढ़े चलो बढ़े चलो, और अगर ये नहीं सुना तो ये तो जरूर सुना होगा बचपन से लेके आज तक कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो ये जो कविता है ये हमारे कवि सोहनलाल द्विवेदी जी ने ही लिखी है। तो अब हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं। हम कविता पे पढ़ने के साथ साथ वर्ड के साथ साथ हम उसके भाव को भी समझेंगे। भाव मतलब जो शब्द लिखा है उसके पीछे उस उनका क्या मतलब है। एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा कविता पढ़ने से पहले, ये पूरी कविता अंग्रेजों के मतलब अंग्रेजों को ये बताने के लिए लिखी गई है कि यहाँ पे जो जिसकी बात हो रही है वो उनकी है, मतलब कवि की है, जैसा कि इन्होंने मातृभूमि का चर्चन किया है। आगे बढ़ते हैं, इन्होंने किस जगह की बात की, पहले एक हमारा कंफ्यूजन ये दूर करते हैं, ये भारत माँ है कि धरती माँ है। तो इन्होंने पहले लाइन में लिखा है, ऊंचा खड़ा हिमालय आकाश चूमता है, नीचे चरण तले झुक नित सिंधु झूमता है। यहाँ पे जो हिमालय है वो हमारे पर्वत से बात की गई है। हिमालय पर्वत जो है, हिमालय पर्वत हमारा ऊपर में है, मतलब ऐसी भूमि जिसके ऊपर में हिमालय की चोटियां हैं, बड़े-बड़े पर्वत हैं, हिमालय के पर्वत, ठीक है। और यहाँ पे उन्होंने लिखा है आकाश चूमता है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि जो हमारे माउंटेन्स हैं वो सीधा आ, हमारे अंबर को, गगन को कहते हैं हेलो, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ उनका मीनिंग ये है कि हम जब नीचे से देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि आकाश और हमारा जो माउंटेन है वो एक हो रहा है। तो यहाँ पे उन्होंने बस उसी चीज़ को बोला है कि ऐसी भूमि जिसके स्टार्टिंग में ऊपर में क्या है, ऊंचा खड़ा हिमालय है, ठीक है, और नीचे चरण तले झुक नित सिंधु झूमता है। और नीचे में क्या है, जहाँ पे माउंटेन है एक तरफ हमारा ऊपर है, हम बहुत ऊपर आकाश की ओर बढ़े, आकाश की ओर बढ़ने का मतलब हम जीवन में बहुत ऊंचाइयों को छू रहे हैं, और वहीं पर हमारा नीचे चरण कहते हैं पैर को, ठीक है, तले नीचे में झुक के, नीचे में कैसा सीन है, नित सिंधु झूमता है। नित कहते हैं हमेशा, सिंधु मतलब हिंद महासागर का एक छोटा सा भाग है, ठीक है। तो वहां पे हमारा ऐसा है कि ऊपर में तो हम बहुत ऊपर बढ़ रहे हैं, अपने आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन नीचे में हमारा कैसा सीन है, हम ग्राउंड टू अर्थ भी हैं, हमारे पास नीचे सिंधु हमेशा हमारे पैर को धुलते रहते हैं। मतलब यहाँ पे मातृभूमि की बात हुई, मतलब इतना तो हम समझ में आ गया कि ऊपर में हिमालय हमारी भारत माँ की बात है, ठीक है। अब एक चीज और, यहाँ जो सिंधु है, यहाँ पे ये सिंधु घाटी सभ्यता से भी उन्होंने कनेक्ट किया है। सिंधु घाटी सभ्यता अभी तक की पूरे विश्व की सबसे विकसित प्राचीन सभ्यता बोली जाती है, जो हमारे भारत में थी। तो ये था इसका मतलब मीनिंग, आप देख लीजिए, नित मतलब हमेशा, सिंधु मतलब समुद्र, हिंद महासागर का एक भाग है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गंगा यमुना त्रिवेणी नदियां लहर रही हैं, जगमग छटा निराली पग पग छहर रही हैं। यहाँ पे इसका क्या मतलब है, देखिए गंगा यमुना त्रिवेणी, गंगा और यमुना जो है भारत की प्रसिद्ध नदियां हैं, और त्रिवेणी उसको कहा जाता है, किसी भी शब्द में जब त्रि लगता है, त्रि का मतलब होता है तीन, कहीं भी है तिराहा, ठीक है, तो तीन त्रि अगर लगा है तो आप ये समझ लीजिए वहां तीन की बात हो रही है। क्या तीन है, वेणी, वेणी कहते हैं धारा को या नदी को। तो जहाँ पे गंगा और यमुना जैसी पवित्र नदियां हैं और त्रिवेणी भी है, मतलब जहाँ गंगा, यमुना और सरस्वती प्रयागराज में है को कहा जाता है त्रिवेणी, ठीक है, संगम है वहाँ पे। तो वहाँ पे ऐसा हमारा मातृभूमि है जहाँ पे गंगा भी है, यमुना भी है और त्रिवेणी भी है, नदियाँ लहर रही हैं। अब एक चीज़ ज़रा समझिएगा, यहाँ पे तो इन्होंने शब्दों में तो बहुत सिंपल बताया है, लेकिन इसकी मीनिंग कितनी डीप है। यहाँ पे उनका कहने का सिंपल सा मतलब है कि गंगा यमुना दो अलग अलग नदी हैं, लेकिन इन सब भी मिल करके हमारे भारत देश में ऐसा है कि विभिन्नताएं हैं, लेकिन फिर भी सब मिल करके यहाँ पे संगम है। और जब हम लोग साथ में मिलते हैं तो उसका एक त्रिवेणी के नाम से मतलब एक अलग ही प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब यह है कि हम लोग भारतीय बहुत मिलनसार हैं, अलग अलग गंगा भी है, यमुना भी है और त्रिवेणी भी है, मतलब मिलन के साथ भी हम बहुत आगे बढ़ते हैं। होते ना, दो चीज़ अगर मिल नहीं पाती है तो युद्ध होता है, लेकिन हमारे ऐसा नहीं, हमारे दो हम लोग सबको लेके चलने वालों में हैं। फिर है जगमग छटा निराली पग पग ठहर रही हैं। जगमग छटा, जगमग कहते हैं प्रकाश, छटा मतलब शोभा, और पग पग का मतलब कदम कदम पर, और छहर का मतलब है यहाँ पे पानी का हिलोरा। देखिए यहाँ पे मतलब वो हम एक नॉर्मल शब्दों में अगर हम देखें तो ये बता रहे हैं कि जो यहाँ पे मतलब यहाँ का जो प्रकाश है उसकी शोभा इतनी निराली है कि वो हर कदम कदम पे बिखेर रही है अपनी। अब देखिए इसका वास्तविक जो भाव अर्थ है वो क्या है। जगमग छटा निराली, यहाँ जगमग का मतलब अलग अलग कल्चर, अलग अलग ट्रेडिशन की बात है। यहाँ हर दस किलोमीटर पे खान पान अलग है, पहनावे अलग है, मतलब भारत में इतनी विभिन्नताएं हैं, इतनी मतलब एक दूसरे से सब चीजें अलग हैं, लेकिन जगमग छटा निराली मतलब और हर कल्चर का, हर ट्रेडिशन का अलग अलग यहाँ पे छटा शोभा बहुत अलग है, खान पान अलग है, हर चीज़ अलग है। आप गुजरात चले जाइए अलग है, मुंबई चले जाइए अलग है, एमपी आ जाइए अलग है, यूपी के अलग है। तो यहाँ वही बता रहे कि हर की इंडिविजुअल आइडेंटिटी बहुत अच्छी है, उसकी शोभा हर जगह बिखरी हुई है और पग पग चहर रही है, मतलब हर कदम कदम पे विभिन्न भी हो रही है, लेकिन हम लोग फिर भी सब साथ में हैं। यहाँ पे अलग अलग दिए जो हमारे जगमग हैं वो सब साथ में मिलके जलते हैं। हम हम ईद भी मनाते हैं, दिवाली भी मनाते हैं, रामनवमी भी मनाते हैं, मुहर्रम भी मनाते हैं, उसके बाद हम गुड फ्राइडे भी मनाते हैं, लोहड़ी भी मनाते हैं, अलग अलग त्यौहार मनाते हैं। लेकिन फिर भी जब बात आती है 26 जनवरी की या फिर 15 अगस्त की, तो उस दिन पूरा भारत एक होके फेस्टिवल मनाता है। ये जो खूबसूरती है ये और कहीं नहीं, ये हमारे भारत देश में ही है, ठीक है। तो अब आगे है, कवि क्या कह रहे हैं, वह पुण्य भूमि मेरी, वह स्वर्ण भूमि मेरी, वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। अब वो ये बात वो अंग्रेजों से बोल रहे हैं, इस चीज का जरूर ध्यान रखिएगा पूरे कविता में थ्रू आउट। वो अपनी ब्यूटी बता के यहाँ पे अंग्रेजों को कह रहे हैं कि हमारी क्या सुंदरता है। वह पुण्य भूमि, पुण्य भूमि का मतलब है पवित्र भूमि, वो ऐसी पवित्र भूमि जो है वो मेरी है, वो अंग्रेजों की नहीं है। वो यही वो बता रहे हैं कि वो पुण्य भूमि मेरी है। वह स्वर्ण भूमि, स्वर्ण भूमि क्यों प्रयोग किया गया? क्योंकि भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे जो बात हुई है ये वही बोल रहे हैं कि वो जो सोने के समान जो भूमि है ना अंग्रेजों, वो मेरी है।
वह जन्मभूमि मेरी है, वह भूमि जहाँ पे मैंने जन्म लिया है वह मातृभूमि मेरी है। मातृभूमि मतलब एक भूमि भी माँ के समान ही हमारा लालन पोषण करती है, हमें खाना देती है, हमें अपने गोद में रखती है, तो इसीलिए उन्होंने भूमि की तुलना माँ से की गई है। अब नेक्स्ट है झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों में। यहाँ उन्होंने ज्योग्राफिकल समझाया है हमारे देश में क्या-क्या चीज़ें हैं। हमारा भारत में पहाड़ तो बहुत हैं और झरने भी बहुत हैं, तो उन्होंने उस चीज़ को उठाया। लोग बाहर से हमारे इंडिया में आते हैं, हिमाचल में, उत्तराखंड में देवभूमि कहा जाता है, तो बाहर से लोगों का आकर्षण क्या है, पहाड़ हैं, झरने हैं, ठीक है, यहाँ के ग्रीनरी है, तो वह उसी को बोलते हैं झरने अनेक झरते जिसकी पहाड़ियों में। एक दो झरने नहीं है, यहाँ अनेक झरने हैं जो पहाड़ियों में से आते हैं, ठीक है। मतलब हमें ऊपर से नीचे जब हम आते हैं ना तो भी हमारी एक सुंदरता अलग होती है। चिड़िया चहक रही हो मस्त झाड़ियों में, इसका मतलब यहाँ पे जो चिड़िया का जो शब्द यूज किया गया है, यहाँ पे चिड़िया का मतलब जानवर से है। मतलब यहाँ की खूबसूरती इतनी प्यारी है कि जो हमारे जानवर हैं वो तक चहकते रहते हैं। मतलब हमारे लाइफ में टेंशन प्रेशर वाली चीज़ें नहीं थी, ठीक है। हम लोग हर चीज़ में जानवरों को भी खुश रखते हैं, खुद भी खुश रहते थे, एक खुशनुमा माहौल में रहते थे। हम लोग परतंत्र ज़रूर थे, लेकिन फिर भी आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों ने उस टाइम एरा में भी अपने आप को आगे बढ़ाया है। तो यहाँ पे चिड़िया से मतलब नॉर्मल हमारे जानवर से था, तो जानवर मतलब चिड़िया चहक रही हैं हो मस्त झाड़ियों में, मतलब झाड़ियों में वो मस्त अपने घर पे एंजॉय कर रही हैं। उसके बाद है नेक्स्ट में कह रहे हैं अमराइयां घनी हैं कोयल पुकारती है। अमराइयां कहते हैं आम के पेड़ों के समूह को, ठीक है। तो बहुत सारी जगह ऐसे हैं हमारे अमराइयाँ बहुत घनी हैं, मतलब बहुत हमारा जो भारत है वहाँ पे भर भर के पेड़ हैं। आपको पता होगा हमारे भारत में पेड़, जैसे बाहर आज भी बहुत सारी जगह ऐसे हैं जहाँ पे पेड़ को प्लांट किया जाता है साइंटिफिक तरीके से, पानी नहीं है, बट हमारे भारत में भगवान की ऐसी कृपा समझ लीजिए, एक ऐसी डिवाइन पावर है कि हमारे पास इन सब चीज़ों में हम सक्षम हैं, ठीक है। और यहाँ पे कोयल पुकारती है। अच्छा देखिए, एक तरफ हमने चिड़िया को जानवर से कनेक्ट कर लिया, यहाँ पे जो कोयल का यूज किया गया है, यहाँ कोयल का मतलब ये है कि यहाँ टैलेंटेड पीपल्स, मतलब टैलेंट तो पीपल में तो है ही, लोगों में तो है ही, बहुत सारे लोग हमारे यहाँ टैलेंटेड हैं, यहाँ के जानवरें भी इतनी टैलेंटेड हैं कि उनका नाम लिया जाता है। तो अमराइयाँ घनी हैं, कोयल पुकारती है। अमराइयाँ आम के पेड़ बहुत सारे हैं, मतलब पेड़ से हमारा प्राकृतिक रूप से हमारा जो भारत है वो बहुत सक्षम है, और टैलेंट के मामले में भी हमारा भारत बहुत सक्षम है। बहती मलय पवन है, तन मन संवारती है। अच्छा, मलय पवन जो है ना, इसका अर्थ आप जरूर देखिए, इसका अर्थ है दक्षिण भारत के मलय पर्वत से चलने आने वाली शीतल सुगंधित एवं स्वास्थ्यवर्धक वायु।
ये तीन चीज़ ज़रूर याद रखिएगा। जो मलय पर्वत है दक्षिण दिशा में, वहाँ से जो हवा आती है सुबह के वक्त, उसमें पहले है हमारी सुगंधित होती है, वो बहुत अच्छी स्मेल होती है, शीतल होती है, हमें ठंडक देती है और हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। तो अब आपका होमवर्क मैं आपको ये दे रही हूँ कि ये पता करिए कि मलय पर्वत पे ऐसी क्या चीज़ है जिससे ये तीनों चीज़ें हमें मिलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे है बहती मलय पवन है तनमन संवारती है। मलय पवन जो है वो हमारे तन मन को संवारती है। वो जो हवा है क्योंकि वो स्वास्थ्यवर्धक है तो हमारे मतलब तन को मतलब बॉडी को और मन मतलब आंतरिक शांति को भी वो इन्हांस करती है। हमारे यहाँ जो सनातन धर्म के कल्चर थे, स्पेशली फोकस किया गया था आहार और विहार पे। तो जो हमारा विहार था, आहार था, उसमें ये बोला जाता था सुबह जल्दी उठो और वॉक करो। क्यों? क्योंकि सुबह ये हवा बहुत ही हमें भरपूर मात्रा में हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे उनसे उनका ये मतलब था। आगे हम जब बढ़ते हैं तो ये समझे अमराइयाँ घनी हैं, हम, हम हर तरह से प्राकृतिक रूप से सक्षम हैं, कोयल पुकारती है, हम टैलेंटेड भी हैं, और जो हमारी मलय पर्वत जो आती है हमारे मलय पर्वत से हवा, वो हमारे बॉडी और मन दोनों को अच्छा करती है। अब वो क्यों करती है ये आपको तब पता चलेगा जब आप ये पता कर लेंगे कि मलय पर्वत पे ऐसी क्या चीज़ है। आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अगले वीडियो में मैं आपको इसका आंसर ज़रूर बताऊंगी। फिर है वह धर्म भूमि मेरी, फिर वो क्या कहते हैं, वह धर्म भूमि मेरी, वह कर्म भूमि मेरी, वह जन्मभूमि मेरी, वह मातृभूमि मेरी। धर्म भूमि का मतलब है धर्मों की भूमि, मतलब धार्मिक चीजों से जो परिपूर्ण है, हमारे देवभूमि कहा जाता है माँ भारत को। तो ये वही कह रहे हैं धर्म भूमि मतलब जो धर्मों की भूमि है। धर्म मतलब यहाँ पे एक तो कल्चर है, अलग-अलग कल्चर है, दूसरा एक धर्म मानव धर्म भी है, ठीक है, मानव धर्मों से भी हमारी भूमि परिपूर्ण है। फिर वह कर्म भूमि मेरी, वह भूमि जो धार्मिक कार्यों से परिपूर्ण हो, मतलब वो भूमि जहां हम कर्म कर रहे हैं, वो कर्मों की भूमि है, वो फ्री में कोई चीज नहीं लेती है, वो मेहनत करके कमाना जानती है। फिर वह जन्मभूमि मेरी, वह भूमि जहां मैंने जन्म लिया है, और वह मातृभूमि मेरी, वो भूमि जो मेरे माँ के समान है। जन्मे जहां थे रघुपति। अच्छा, अभी तक तो उन कवि ने पूरा हमारा भूगोल का वर्णन किया, क्या-क्या चीजें हैं, प्राकृतिक चीजों का वर्णन किया, टैलेंट का वर्णन किया। अब यहाँ पे वो यहाँ पे कहना क्या चाह रहे हैं, जन्मे जहां थे रघुपति, जन्मी जहां थी सीता, श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता। अब यहाँ पे वो लोगों की बात कर रहे हैं। यहाँ पे जो रघुपति है, यहाँ पे वो हमारे जो प्रभु श्री राम है उनकी बात तो जरूर की गई है, लेकिन वो मूर्ति वाले राम की बात नहीं की गई है। यहाँ पे जो बात हुई है रघुपति से, उनके चरित्र की बात की गई है, मर्यादा पुरुषोत्तम की बात की गई है। हमारे भारत के जो लड़के हैं वो इतने चरित्र से स्ट्रांग हैं, उनका जो कैरेक्टर है इतना मर्यादा पुरुषोत्तम, मर्यादा पुरुषोत्तम जैसा होता है। और जो जहाँ स्त्री की बात आती है वहां पे हमारे पास सीता जैसी नारी थी, जो वुमेन एम्पावरमेंट की बात तो अब होती है। अगर आप कभी सनातन धर्म को देखें तो वहां पे आपको शकुंतला हैं, सीता जी हैं, यहाँ ऐसे लोग हैं जो पहले से ही ज्ञानी भी थे, उनको कलाओं का भी ज्ञान था।
एडिशनली वो हर तरह से अपने आप को सक्षम बना के रखे थे, वो निर्बल नहीं थे, वो कभी मांग नहीं करते थे कि मैं वुमेन हूँ मुझे इज्जत दो, वो इज्जत कमाना जानते थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है जन्मी जहाँ थी सीता, हमारी नारियां कैसी हैं? सीता जैसी, जो सावित्री भी हैं और हर तरह से सक्षम भी है। और श्री कृष्ण ने सुनाई वंशी पुनीत गीता। यहाँ पे देखिए कृष्ण की बात जब भी आती है तो उनके नटखट बाल रूप से आती है और उनकी लीलाओं से आती है। तो यहाँ पे जो वंशी है, वंशी कहते हैं बांसुरी को, तो यहाँ पे जो वंशी का प्रयोग किया गया है वो उनकी लीलाओं से है, मतलब वो बहुत हंसते, मतलब बहुत सारी लीलाएं करते थे, लेकिन लीला के साथ साथ उन्होंने पुनीत कहते हैं पवित्र को, उन्होंने लीलाएं जरूर की लेकिन वो लीलाएं पवित्र थी और उनके पास ज्ञान का भी भंडार था, क्योंकि गीता जो है यहाँ पे हमारे ज्ञान की बात हो रही है। हमारी श्रीमद् भागवत गीता जो किताब है, जो हम हमारे ग्रंथ, उसको कहा जाता है कि वो उसमें बहुत सारे ज्ञान की बातें हैं, हर तरह से मानवता को क्या कब क्या करना चाहिए, ये सब चीज़ें हैं और हमारे सभी वेद पुराण सबका सार कहा जाता है, जो कि कृष्ण ने सुनाई है। तो मतलब हम नटखट में भी आगे हैं और हम टैलेंट में भी आगे हैं। हमारे पास कैरेक्टर रघुपति जी, रघुपति जी जैसे हैं, मेल हैं, और फीमेल सीता जी जैसी हैं। बच्चे कृष्ण की तरह नटखट भी करते हैं, लेकिन वहीं पर ज्ञान को भी पवित्र चीज़ें होती हैं। यहाँ पुनीत का शब्द जरूर देखिएगा, क्योंकि हर चीज़ों में पवित्रता है। हमारे भारत के सनातन धर्म में पवित्रता है, वल्गैरिटी नहीं है, ठीक है। आगे है, गौतम ने जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया। गौतम से यहाँ का मतलब है गौतम, गौतम बुद्ध जी से, जिन्होंने जिन्होंने भारत में जन्म लिया था और उन्होंने एक नए धर्म को, बौद्ध धर्म की उन्होंने मतलब आगे बढ़ाया था, उन्होंने उसका प्रमोशन किया था। तो यहाँ पे वो बताया कि गौतम ने जन्म लेकर जिसका सुयश बढ़ाया। सुयश कहते हैं, सु मतलब सुंदर और यश मतलब आपकी अच्छी रेपुटेशन। तो सुयश का मतलब है आ, ऐसा यश जो ऑलरेडी बहुत सुंदर है, बहुत प्रसिद्ध है। तो मातृभूमि का यश तो बहुत है ही, लेकिन यहाँ पर गौतम बुद्ध जी जैसे लोगों ने भी जन्म लिया और उसका सुयश और बढ़ाया। यहाँ गौतम बुद्ध से का मतलब यहाँ पे हम ये भी ले सकते हैं कि वो जो है आ, हमारे ज्ञान की बात हो रही है, ठीक है। वो बहुत ज्ञानी थे और सबसे बड़ी चीज़ वो मानवीय मूल्यों को हमेशा प्रमोट किए हैं। उसके बाद क्या है, जग को दया सिखाई, जग को दिया दिखाया। जग को दया सिखाई, यहाँ पे अगर आपको स्टोरी पता हो अशोक का शस्त्र त्याग, नहीं पता तो एक बार इसको देख लीजिएगा। जग को दया सिखाई मतलब वहां पे क्या था, राजा अशोक ने कलिंग में एक बहुत उनका युद्ध हुआ था जिसमें खून की बहुत धाराएं बह गई थी, बहुत सारे लोग मारे गए थे। तो वहां पे जब वो युद्ध हुआ उसके बाद उन्होंने क्या किया, जो ये जग को दया सिखाई, उन्होंने आत्मग्लानि में पश्चाताप करने का निश्चय किया और वो गौतम बुद्ध की शरण में गए थे। तो वहां पे उन्होंने, गौतम बुद्ध जी ने सम्राट अशोक को दया सिखाई। उन्होंने कहा मारपीट से कुछ नहीं है, हम ज्ञान के मार्ग में भी आगे बढ़ सकते हैं। फिर है ना, जग को दिया दिखाया। यहाँ जो दिया की बात हो रही है वो दिया ज्ञान रूपी दिए की बात हो रही है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। वह युद्ध भूमि मेरी, वह भूमि। अब अच्छा देखिए, यहाँ तक तो कवि ने बहुत प्यारे से पूरा वर्णन किया, क्या है क्या नहीं है, सब चीजें उन्होंने बताई। अब यहाँ पे आके वो चार लाइन में अंत में अंग्रेजों को कह लीजिए चेतावनी दे रहे हैं, वह युद्ध भूमि मेरी, युद्ध की भूमि मतलब योद्धाओं की भूमि, वो भूमि जहां पे युद्ध भी हो सकता है, और वह बुद्ध भूमि मेरी मतलब हम तलवार से भी सक्षम हैं और हम अपनी कलम से भी, मतलब हम अपने ज्ञान से भी सक्षम हैं। तो ये दोनों चीजें हमारे भारत में हैं। हमें जहां जरूरत पड़ेगी हम युद्ध भी कर सकते हैं अंग्रेजों, और हमें जहां जरूरत पड़ेगी हम अपने बुद्धि से भी, अपने ज्ञान से भी आगे बढ़ सकते हैं। वह मातृभूमि मेरी है, वो जो मातृभूमि में तुम अभी रह रहे हो वो मातृभूमि मेरी है। क्यों? वहां पे वो जन्मभूमि मेरी है, क्योंकि वो भूमि पे मैंने जन्म लिया है, इसलिए वो भूमि मेरी है। तो ये थी हमारी कविता जो कि सोहनलाल द्विवेदी जो दी, सोहनलाल द्विवेदी जी द्वारा लिखित थी। अब हम एक चीज याद रखिएगा, ये कविता हमने आपको बता दी है, इसके आगे वाले नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे इसके एक्सरसाइज। और I just hope कि आपको कविता समझ आई होगी। यहाँ पे कवि हर तरह से हमारे भारत की भूमि की वर्णन कर रही हैं कि हमारी भारत भूमि में हिमालय है ऊपर में, नीचे सिंधु नदी है, उसके बाद हमारे यहाँ इतने कल्चर में विविधता में भी एकता है, त्रिवेणी वाले पैराग्राफ में कि हम अलग-अलग चीज़ों को भी मिलनसार करके मानवता के मूल्यों से आगे बढ़ते हैं। फिर है कि हमारा लाइफ में हम कोई भी प्रॉब्लम आती है हम कभी पीछे नहीं हटते हैं। हमारी युद्ध भूमि भी है, हम हमारे पास राम जी जैसे मेल हैं और फीमेल सीता जी जैसी हैं, नटखट कृष्ण जैसी लीलाएं भी हैं और वहीं पर हमें ज्ञान की भी बातें हैं। तो हम हर तरह से पूरी तरह से सक्षम हैं और अंग्रेजों तुम जहाँ जिस भूमि पर रह रहे हो वो भूमि मेरी है। ठीक है, तो ये थी पूरी कविता। और अब मैं आपको बता दूं अगले वीडियो में हम एक्सरसाइज कर लेंगे जल्दी से, पर एक चीज जरूर याद रखिएगा, हम आपको मिलेंगे इसी प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है Magnet Brains, जहां आपको मिलती है hundred percent free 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 education, वो भी किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सभी कोर्सेज की इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए एंड हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक। अगर आपका कोई भी CBSE बोर्ड या फिर UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या दिल्ली बोर्ड में कोई भी आपके जान पहचान वाले हैं और अगर उसको पढ़ने में कोई भी दिक्कत है, उनको ज़रूर ये वीडियो शेयर करिए और बोलिए कि एक बार वो हमारे यूट्यूब की प्लेलिस्ट को गो थ्रू कर ले, कोई भी सब्जेक्ट का कोई भी डाउट हो, हमारी टीम आपके लिए हमेशा आगे है। अगर आपको यूट्यूब वीडियोस के साथ साथ अगर आप मोबाइल में कंफर्टेबल हैं तो हमारे मोबाइल ऐप को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारे वेबसाइट को आप एसेस कर सकते हैं, क्योंकि हम आपको इसके कोर्सेज के साथ साथ हम आपको additional crash courses and speaking इंग्लिश वाले और उसके बाद वैदिक मैथ्स जैसी चीज़ों को भी स्किल अपलिफ्ट करवाते हैं। अगर आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हमसे आप जुड़ सकते हैं। चैनल को हमारे सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए पसंद आए तो, और अगर किसी प्रकार के E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार गो थ्रू करें। तो फिर मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में मातृभूमि के एक्सरसाइज के साथ। मैं आपकी आध्या मैम, हिंदी टीचर, फिर मिलते हैं। नमस्कार।